नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर आलोक छाजेड़ और आप इस वीडियो को देख रहे हैं alreadylate चैनल पर। एक ऐसा चैनल जो investment और पैसों की बात आप तक लेकर आता है बड़े ही सरल अंदाज में। मैं फिल्मों का बड़ा शौकीन हूं और मुझे यकीन है, पक्का यकीन है कि आप भी होंगे। हमारी हिंदी फिल्मों में गानों के साथ-साथ डायलॉग एक ऐसा हिस्सा है जो बड़ा ही रोमांचक होता है और कुछ डायलॉग तो यादगार हो जाते हैं। इस वीडियो में हम हिंदी movies, हिंदी फिल्म के कुछ मशहूर डायलॉग्स से Personal Finance के सबक सीखेंगे, पैसों के बारे में कुछ सीखेंगे। तो ये तय रहा इस वीडियो में सीखने के साथ-साथ मज़ा भी होगा। तो चलते हैं अपने पहले डायलॉग की ओर।
डॉन का इंतजार तो 11 मुल्कों की पुलिस कर रही है, लेकिन सोनिया एक बात समझ लो, डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
इस ऐतिहासिक डायलॉग से हमें बड़ी सीख मिल सकती है। एक ऐसी सीख जिसे सीखने में हमें हमेशा दिक्कत होती है। ज़्यादातर लोग जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या इन्वेस्ट करते हैं, वो हमेशा मार्केट के सबसे नीचे स्तर पर खरीदना चाहते हैं। लोग मुझे अक्सर पूछते हैं, क्या लगता है मार्केट कितना नीचे आएगा, कब तक आएगा? सच तो यह है कि मार्केट के गिरने का इंतज़ार तो पूरे मुल्क के इन्वेस्टर्स कर रहे हैं, लेकिन मार्केट बॉटम को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। अगर आपका गोल पाँच साल दस साल दूर है तो प्लीज़ मार्केट के गिरने का इंतज़ार मत कीजिए। आज से पाँच साल दस साल बाद ये मायने नहीं रखेगा कि आपने investment जब किया था तब सेंसेक्स पैंतीस हज़ार पे था या सैंतीस हज़ार पे था, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब चलते हैं दूसरे डायलॉग के ऊपर।
एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी, उसके बाद तो मैं खुद की भी नहीं सुनता।
जब सलमान खान ये डायलॉग बोलते हैं तो थिएटर में सीटियां बजनी तो लाजमी है, पर अगर आप ये डायलॉग अपने investment में फॉलो करेंगे तो यह आपके लिए बड़ा ही घातक होगा। Investment डिसीजन लेते समय मैंने बहुत सारे इन्वेस्टर्स को ये डायलॉग फॉलो करते देखा है। एक बार जो मैंने कहीं इन्वेस्ट कर दिया उसके बाद मैं खुद की भी नहीं सुनता। इंसानों से ही गलती होती है और किसी से भी गलती होना एक आम बात है। कभी-कभी हम गलत शेयर खरीद लेते हैं और उस कंपनी का भविष्य कुछ अच्छा नहीं लग रहा होता है। ऐसा होना एक स्वाभाविक गलती है, कोई बड़ी बात नहीं है। पर अपनी गलती नहीं मानना और अपने नुकसान को कम करने की कोशिश नहीं करना ज़्यादा बड़ी गलती है। तो दबंग के सलमान खान मत बनिए और मार्केट में कोई फिक्स्ड कमिटमेंट मत रखिए। अपने को सिर्फ रिटर्न से मतलब होना चाहिए। अब चलते हैं तीसरे डायलॉग के ऊपर।
कभी-कभी जीतने के लिए कुछ हारना भी पड़ता है, और हार कर जीतने वाले को बाजीगर कहते हैं।
क्या कहते हैं?
बाजीगर।
जब सलमान से कुछ सीखा है तो अब शाहरुख से भी कुछ सीख लेते हैं। शाहरुख यहाँ पे ये बताना चाह रहे हैं कि investing हमेशा प्रॉफिटेबल नहीं होता है, हमेशा जीत नहीं मिलेगी, नुकसान भी होगा, उतार चढ़ाव होते रहेंगे, यही मार्केट है। बेहतर यह है कि हम अंत में जीतें, लंबी रेस में जीतें, अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव कर पाएं, ये होगी जीत। इस वेल्थ क्रिएशन की जर्नी में बाजीगर बनिए, रियलिस्टिक बनिए और अपने लॉसेस को भी अपनाइए। अब चलते हैं आगे वाले डायलॉग के ऊपर।
पर यो बात मेरी समझ में ना आई कि गोल्ड तो गोल्ड होता है, छोरा लावे या छोरी।
शाहरुख से सीख लिया, सलमान से भी सीख लिया, तो आमिर को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं। दंगल मूवी का ये हार्ड हिटिंग डायलॉग हमें एक बड़ी ही महत्वपूर्ण सीख दे रही है। इस डायलॉग में, बल्कि मैं तो कहूँगा इस पूरी पिक्चर में आमिर खान का सिर्फ एक लक्ष्य रहता है, भारत के लिए गोल्ड मेडल लाना। इन्वेस्टर्स को भी हमेशा अपने लक्ष्य पर फोकस रखना चाहिए, एकदम पूरा सटीक फोकस रहना चाहिए। वेल्थ क्रिएशन और अपने जो भी गोल्स हैं उनको अचीव करने का एकमात्र फोकस होना चाहिए। रिटर्न्स तो रिटर्न्स होते हैं, रिलायंस लाए या कोई और शेयर लाए, मुझे investment से पैसा कमाना है और मुझे इसी investment से पैसा कमाना है। इन दो बात को, इन दो बातों में जो फ़र्क है इसको समझना बहुत ज़रूरी है। हमारा फोकस सिर्फ रिटर्न पर होना चाहिए, पर बहुत बार हम ये करते हैं कि हमको सिर्फ इसी investment के पीछे पड़ जाते हैं कि नहीं, मुझे रिटर्न्स तो इसी investment से मिलना चाहिए, और उस कारण हम अपने जो लक्ष्य है उसको खो देते हैं और हम अपनी जो वेल्थ क्रिएशन की जर्नी है उसमें भटक जाते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले डायलॉग के ऊपर।
<laughs> कोई बात नहीं सेन्योरिटा, कोई बात नहीं। बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं।
एवरग्रीन मूवी, उम्दा लव स्टोरी, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे का ये डायलॉग क्या सिखा रहा है हमें? शेयर मार्केट की बड़ी सी दुनिया में छोटी-छोटी बातें होती रहती है। हर मोड़ पर आपको मार्केट गिरता दिखेगा, कंपनियां बंद होती दिखेगी, किंगफिशर एयरलाइंस। लेकिन जैसे मार्केट इन झटकों से उभरता है, हमें भी मार्केट के साथ चलना चाहिए, हमें भी उसी मार्केट के साथ उभरना होगा। कभी-कभी कुछ नकारात्मक बातें आएगी, उनसे डिस्टर्ब नहीं होना है। हमेशा सोच बड़ी रखनी है, बड़ी पिक्चर को देखना है, अपने वेल्थ क्रिएशन के ऊपर फोकस रखना है। अब देखते हैं अगला डायलॉग कौन सा है।
आज मेरे पास बिल्डिंगें हैं, प्रॉपर्टी है, बैंक बैलेंस है, बंगला है, गाड़ी है। क्या है तुम्हारे पास?
मेरे पास माँ है।
पिक्चर दीवार, बच्चन साहब और शशि कपूर जी आमने सामने। भरपूर इमोशन और इंटेंसिटी भरा यह डायलॉग हमें एक बहुत महत्वपूर्ण सबक सिखाता है, जो कि हर इंसान के finance को मैनेज करने की नींव है। सबक है नीड और वांट में फ़र्क समझने का। नीड यानी ज़रूरत और वांट यानी चाह। हम अपने चाहतों को पूरा करने के लिए इतना खर्चा कर देते हैं कि हमारे पास जितनी savings होनी चाहिए, जितनी बचत होनी चाहिए, उतनी होती नहीं है। और फिर क्या होता है, हम लोन्स में चले जाते हैं तो हमारे पास ईएमआई का बोझ आ जाता है और हमारी लाइफस्टाइल देखते ही देखते बहुत डिफ़िकल्ट हो जाती है, बहुत कठिन हो जाती है। हमें अपनी ज़रूरतों पर ध्यान देना चाहिए और चाहतों पर खर्च करने में थोड़ा संयम रखना चाहिए। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि खर्चा नहीं करना है, संयम बरतना चाहिए। जैसा कि पिक्चर में भी हमने देखा है, मेरे पास माँ है, ये गाड़ी, बंगला, बैंक बैलेंस सबको पछाड़ देता है। तो ज़रूरत और चाहत में फ़र्क समझना है। अब देखते हैं इस वीडियो का आखिरी डायलॉग।
कि लाइफ में सबसे बड़ा रिस्क होता है कभी कोई रिस्क ना लेना।
बर्फी मूवी का एक ये छोटा सा डायलॉग हमें ज़िंदगी के अलग-अलग पहलू में काफ़ी कुछ सिखा जाता है। यह डायलॉग आपको अपने सपनों को सच में तब्दील करने के लिए प्रेरित करता है और आपको खाली बैठने के बजाय कुछ करने के लिए भी प्रेरित करता है। यही चीज़ आपके पैसों पर भी लागू होती है। कितने ही लोगों से मिल चुका हूं जो कहते हैं कि मुझे मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करना है। क्यों? क्योंकि वहां रिस्क है। बताना चाहता हूं, अगर आप अपनी बचत को सही से इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं तो आप एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, बहुत ही बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं, क्योंकि आपकी बचत इस महंगाई के दौर में नहीं बचेगी, आपकी बचत नहीं बचेगी। आपका मार्केट में इन्वेस्ट न करने का फैसला ही आपकी मेहनत की कमाई पर सबसे बड़ा रिस्क है। कहीं आप ये रिस्क तो नहीं ले रहे हैं? मुझे यकीन है आपने भी हिंदी फिल्मों के डायलॉग से कुछ तो सीखा होगा। कमेंट के द्वारा ज़रूर शेयर करें, मिल बांट के सीखते हैं। मैंने भी फिल्मों और डायलॉग, फिल्मों से, फिल्मों के डायलॉग से बहुत कुछ सीखा है और मैं ये सब आपके साथ शेयर ज़रूर करना चाहूँगा, पर उसके लिए आपको मेरे वीडियो को लाइक करना होगा, शेयर करना होगा, आपका प्यार दिखाना होगा, क्योंकि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अगर आप अपना प्यार मुझे दिखाना चाहते हैं, सब्सक्रिप्शन के द्वारा ज़रूर कीजिए। तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं और तब तक के लिए पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।